Hey guys, welcome back to my channel. मैं JINA MAHAPATRA. सो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस ब्लॉग में। सो फ्रेंड्स, आज basumatisanan है। सो फ्रेंड्स, चार दिन से भगवान जी की पूजा नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है, basumatisanan क्या होता है, तो सब कुछ मैं आगे इस ब्लॉग में आपको बताऊंगी। आप लोग इस ब्लॉग पर जारी रहिए। तो अभी मैं भगवान जी की पूजा करने वाली हूँ। तो फोर डेज से भगवान जी की पूजा नहीं है, नहीं हुई है। आ, तो सब कुछ रैक वगैरह साफ़ करना है, भगवान जी को नहलाना है, फिर उनको कौन सा भोग मैं लगाऊंगी ये भी आपको बताऊंगी। तो चलिए ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। इसमें तिरुपति से भगवान जी की एक छोटी सी फ़ोटो लाई थी, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए। तो अभी हम लोग लगाएंगे इस वाले फ़ोटो को यहाँ पर। ये मैग्नेट वाली है तो इसको लोहे पर लगा सकते हैं, बट यहाँ पर मुझे अच्छी लग रही है तो यहाँ पर अभी लगाऊंगी मैं पूरा साफ़ करने के बाद। मिष्टी भी सोकर उठ गई है, यहीं पर है मेरे पास में। मिष्टी गुड मॉर्निंग बोलो, मिष्टी गुड मॉर्निंग बोलो, नहीं बोलोगी?
सो गाइस, सबसे पहले कटोरी ग्लास वगैरह मैं यहाँ पर रख लेती हूँ धोने के लिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहला काम तो यही होता है। तो यहाँ पर दीपक बहुत ज़्यादा काला हो गया तो इसको अच्छे से घिस कर साफ़ करना है। तो मैं अभी दूसरा वाला दीपक यूज़ करूँगी, इसको अच्छे से धोकर बाद में इसको यूज़ करूँगी। तो यहाँ पर मैंने ग्लास वगैरह रख दिया है। अगरबत्ती लगाने वाले को मैं अच्छे से पोंछ दूँगी। सो सो फ्रेंड्स, आप ये वाला ब्लॉग स्किप ना करें, पूरा देखिए, तभी आपको समझ आएगा कि आज के ब्लॉग में मैं आपको क्या बता रही हूँ, basumatisanan क्या होता है। यहाँ पर मिष्टी पूछ रही है मान्या दीदी कहाँ जा रही हैं, क्योंकि उसको भी मान्या के साथ जाना था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ज़्यादा काला हो गया है ये वाला दीपक, इसलिए इसको अच्छे से घिस कर मांजना है, इसलिए मैं दूसरा दीपक आज यूज़ करने वाली हूँ। इसको मैं अच्छे से धो लूँगी फिर यूज़ करूँगी। तो अभी मैं लेकर जा रही हूँ सारे भगवान जी के बर्तन धोने के लिए। happyraja बोलो, बोलो।
Happy
सो गाइस, मिष्टी भी happyraja बोल रही है।
सो गाइस, Raja festival Odisha का सबसे बड़ा फेस्टिवल होता है। ये थ्री डेज़ मनाया जाता है। फ्रेंड्स, Raja festival थ्री डेज़ क्यों मनाया जाता है मैं आपको बता देती हूँ। तो धरती माता का तीन दिन का पीरियड साइकिल होता है, जिससे कि Raja festival थ्री डेज़ मनाया जाता है।
इन तीन दिनों
में लड़कियां घर का कोई काम नहीं करती हैं, जैसे कि लेडीज़ वगैरह भी घर का कोई काम नहीं करती हैं, जैसे कि काम मसाला नहीं पीसती हैं, वेजिटेबल्स वगैरह कट नहीं करती हैं। सो फ्रेंड्स, इन तीन दिनों में जेंट्स लोग ही घर का काम करते हैं। सो गाइस, ये थ्री डेज़ लड़कियां बहुत ही अच्छे से रेस्ट करती हैं। फ्रेंड्स, ये बिरजा माता हैं, इनका मंदिर हमारे घर के पास ही थोड़ी दूर पर है। हम जब किसी दिन जाएंगे तो मैं ज़रूर आपको दिखाऊंगी कि वहाँ का मंदिर कैसा है। सो गाइस, मैं आपको सब कुछ बता भी रही हूँ, बीच बीच में दिखा भी रही हूँ। तो ये मेरे लड्डू गोपाल थे। सो फ्रेंड्स, ये वाली मूर्ति मैं अभी जब पुरी गई थी वहाँ से लेकर आई थी। बहुत ही प्यारी मूर्ति है फ्रेंड्स, तीनों भगवान जी हैं इसमें, ऊपर उनका मंदिर है।
और साइड में दो लॉइन है, तो बहुत ही प्यारी मूर्ति मुझे लगी तो मैं ले आई। मेरे पास नहीं भी थे श्री जगन्नाथ जी की फ़ोटोज़, मेरे पास नहीं थी, ना ही मूर्ति थी, तो मैं ले आई। सो गाइस अभी मैं भगवान जी को नहलाऊंगी। सो अभी मैं सबसे पहले गणपति जी को नहलाऊंगी। सो फ्रेंड्स इन तीनों दिनों में लड़कियां बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान खाती हैं, अच्छी ड्रेस पहनती हैं, अच्छा श्रृंगार करती हैं। सो घर का बिल्कुल भी काम नहीं करती हैं। तो अभी मैं गणपति जी को नहला रही हूँ फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स जैसी पूजा मैं आज कर रही हूँ डेली वैसी ही पूजा करती हूँ। सो थ्री डेज से मैंने पूजा नहीं की थी, इसलिए थोड़ी सी डस्टिंग भी थी, मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है। तो अभी मैंने गणपति जी को नहला दिया है। अब फ्रेंड्स मैं लक्ष्मी माता को स्नान करवाऊंगी। मैं नहला दिया है बोल रही हूँ, बट मुझे नहीं बोलना चाहिए। अब मैं लक्ष्मी माता को स्नान करवा रही हूँ। सो फ्रेंड्स जो चौथा दिन होता है उस चौथे दिन में लक्ष्मी माता को नहलाया जाता है, उनकी अच्छे से पूजा की जाती है। तो आज के दिन जैसे हम मार्गशीर्ष गुरुवार में पूजा करते हैं वैसे ही सेम पूजा होती है, सब कुछ वैसे ही खाने को बनाया जाता है और लक्ष्मी माता की पूजा की जाती है। सो फ्रेंड्स आज सिर्फ मैं भोग लगा रही हूँ, क्या भोग लगा रही हूँ वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो अभी मैंने लक्ष्मी माता को स्नान करवा दिया है, अब मैं लड्डू गोपाल को स्नान करवाऊंगी। तो मेरे लड्डू गोपाल मैं आपको ज़रूर दिखाऊँ। ये है मेरे लड्डू गोपाल प्यारे से, जिस जिनको मेरी मिष्टी टेडी टेडी बुलाती है, बहुत ही प्यार करती है उनसे, उनको गोदी लेती है। सो फ्रेंड्स खाने में क्या बनाया जाता है मैं आपको ये बता देती हूँ। खाने में राइस बनाए जाते हैं और खट्टा बनाया जाता है जो कि टमाटर का बनता है, और मिक्स सब्जी बनाई जाती है, और भी फ्रेंड्स बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है जो कि मुझे नहीं पता है। जितनी मुझे पता थी मैंने आपको बता दिया, बट खाने में आज मैं कुछ नहीं बना रही हूँ, बिना प्याज लहसुन का सारा खाना बनता है फ्रेंड्स। भोग में क्या लगा रही हूँ ये आपको ज़रूर बताऊंगी। तो अभी मैंने अपने श्री कृष्ण जी को नहला दिया है। तो फ्रेंड्स रजो फेस्टिवल थ्री डेज़ मनाया जाता है, फिर उसके बाद जो चौथा दिन होता है उसको basumatisanan बोलते हैं। सो फ्रेंड्स रजो की तीन ब्लॉग और मैंने पिछले वाले तीन ब्लॉग और मैंने बनाए हैं, उनके लिंक्स मैं इस वाले ब्लॉग में ब्लॉग के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप लोग देख लेना। उसमें भी मैंने सब कुछ बताया हुआ है, उसमें तो और भी मैंने बहुत सारी चीज़ें बनाई हुई हैं। तो पिछली बार मैं मामा के पास थी तो और भी अच्छे से मैंने सेलिब्रेट किया था रजो फेस्टिवल। basumatisanan मैंने नहीं किया था पहले उनमें, क्योंकि मामा पूजा कर रही थी घर में, तो अभी मैं अपने घर में कर रही हूँ, मैंने यहाँ पर कर रही हूँ, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना basumatisanan पर ही ब्लॉग बना लिया जाए। क्या होता है basumatisanan, सब कुछ आपको बता दिया जाए। तो ये वाला ब्लॉग इसलिए मैं बना रही हूँ। अभी मैं अपने श्री कृष्ण जी को ड्रेस बना रही हूँ। सो गाइस कल रात को ही मैंने घर में झाड़ू पोछा कर ली थी, बस सुबह उठकर झाड़ू किया है। तो अभी मैंने अपने श्री कृष्ण जी को ड्रेस पहना दी है। श्री कृष्ण जी जहाँ पर बैठते हैं, जितने भी कपड़े थे, जो जिन कपड़ों पर मैं भगवान जी को बैठाती थी, सब कुछ मैंने निकाल दिया, दूसरे कपड़े डालकर मैं उनको बैठा रही हूँ। तो मैंने ये देखिए यहाँ पर येलो वाला कपड़ा यूज़ किया है। येलो वाले कपड़े पर मैंने गणेश जी और लक्ष्मी जी को बिठाया है।
यहाँ पर मैंने श्री कृष्ण जी को लाल कपड़े पर बिठाया, तो अभी मैं सिंदूर लगा रही हूँ। सो फ्रेंड्स, डेली मैं ऐसे ही पूजा करती हूँ। फ्रेंड्स, हमारा नया मंदिर भी आया हुआ है, एक महीने पहले आए। फ्रेंड्स, मैं सोच रही थी उसका अलग से ब्लॉग बनाकर आपको दिखाऊं, बट इसी ब्लॉग में आपको मैं सब कुछ दिखा रही हूँ। तो अभी मैं अपने लड्डू गोपाल जी को पहना रही थी माला। अब मैंने उनकी मुरली उनको दी उनके हाथ में। तो कभी-कभी मैं उनकी मुरली उनको बजाने के लिए भी देती हूँ, तो वो बजाते हैं। अभी मैं उनकी टोपी उनको पहनाऊंगी। सो फ्रेंड्स, पूजा के लिए सब कुछ रेडी करने से पहले ही मैंने मूंग की दाल को पानी में भिगो दिया था। अभी मैं इसमें से अच्छे से छिलका निकाल रही हूँ। तो मैं छिलका निकाल लेती हूँ, फिर उसके बाद आप लोगों को आगे और क्या करना है मैं आपको बताऊँगी। सो फ्रेंड्स, आज के दिन मूंग की दाल की पूजा होती है, कच्ची मूंग की दाल की छिलके वाली। तो यहाँ पर अभी मैं पूजा करने वाली मूंग की दाल, चीनी और थोड़ा सा इलायची और मैंगो की। सो फ्रेंड्स, जो भी फ्रूट्स हो आप भगवान जी की पूजा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप उड़ीसा में हैं तो आपको सब कुछ पता ही होगा, मुझसे ज़्यादा पता होगा आज के दिन क्या-क्या पूजा करते हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा चीनी दे रही हूँ भगवान जी को भोग लगाने के लिए। यहाँ पर अपने लड्डू गोपाल जी को दे रही हूँ। सो फ्रेंड्स, घर की पूजा ख़त्म हो चुकी है। चलिए तुलसी माता के पास भी मैं भोग रखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, सेम भोग भी तुलसी माता के पास रख के आ रही हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है मेरी दोनों तुलसी माता, दोनों की मैं रोज़ पूजा करती हूँ। सो फ्रेंड्स, पूजा हमारी ख़त्म हो चुकी है। चलिए मैं अब आपको अपना घर का जो न्यू मंदिर है जहाँ पर मेरे भगवान जी बैठे हुए हैं आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा न्यू मंदिर। अभी मिष्टी आ गई है पास में, तो थोड़ा खड़खड़ कर रही है तो उसकी आवाज़ आ रही होगी। फ्रेंड्स, आप लोग इग्नोर करिएगा। सो गाइस, आज का ये छोटा सा ब्लॉग, हमारे घर की पूजा का ब्लॉग, basumatisanan पूजा वाला ब्लॉग आपको कैसा लगा? इस ब्लॉग में मैंने आपको रजो फेस्टिवल के बारे में भी बताया, आपको कैसा लगा जानकर मुझे ज़रूर बताइएगा। तो ये है हमारा भगवान जी का मंदिर जो कि मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से सजाया है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा मंदिर हमें बना कर दिया था जिनको हमने कहा था। तो I hope कि फ्रेंड्स आपको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो friends, like comment share and subscribe कर।